Welcome to exam Tak. आज है 29 अगस्त और 29 अगस्त 2020 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में आपसे एक सवाल भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया? तो अभी मैं आपको बता दूं कि जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने जो है अपने स्वास्थ्य हालत अच्छी नहीं होने के कारण जो है उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। कल ही उन्होंने इस्तीफा दिया है 28 अगस्त को। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे, शिंजो आबे जो है 2012 से लगातार प्रधानमंत्री बने हुए थे एंड जापान की हिस्ट्री में सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले थे शिंजो आबे, और अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। उनको जो है स्वास्थ्य हालत उनकी ठीक नहीं है, इसी कारण से उन्होंने इस्तीफा दिया, ठीक है ना। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी। अब जापान की बात है तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो जो है वो यहाँ की राजधानी। जापान की मुद्रा क्या है? जापानी येन जो है वो है यहाँ की मुद्रा। एंड जापान की संसद को क्या कहा जाता है? तो डाइट जो कहा जाता है जापान की संसद को, वो भी आपको याद रखना। क्या डाइट। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया, तो अब जो है नए प्रधानमंत्री बनेंगे तब मैं आपको करंट अफेयर्स के वीडियो में अपडेट कर दूंगा, ठीक है ना। अब जापान में जो है 2021 में टोक्यो में ओलंपिक होने हैं, वो भी आपको याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें सेकंड क्वेश्चन की। 2021 में होने वाले ब्रिक्स खेलों की मेजबानी कौन करेगा? तो ब्रिक्स खेल ये जो है ना समूह पांच देशों का समूह है, आपको मैंने पहले भी बता दिया कई बार में, Brazil, Russia, India, China and South Africa, इन पांचों का समूह है ये ब्रिक्स समूह। एंड इसमें जो खेल होंगे 2021 के वो जो है भारत में आयोजित होंगे, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। 2021 में जो इसका सम्मेलन है वो भी इंडिया में ही होगा, तो 2021 में इसके खेल भी जो है वो इंडिया में ही होने वाला है, ठीक है ना। इंडिया में जब 2021 में खेलो इंडिया गेम्स होंगे उसके साथ ही होंगे ये 2021 के ब्रिक्स खेल, ओके। तो ये बात आपको याद रखना। इसमें जो पांच समूह है एंड इसमें जो इसकी स्थापना कब हुई थी? 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। पहले चार देश थे, फिर साउथ अफ्रीका जो है बाद में इसमें जुड़ा था, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स ये जो करंट अफेयर्स के वीडियो होते हैं आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए, like Delhi police, SSC, banking, railway, air force, navy, PCS, इन सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको जो करंट अफेयर्स तो मिलता ही है, साथ में आपको स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा मिलता है एंड ओवरऑल आपका नॉलेज बूस्ट होता है। तो रोजाना करंट अफेयर्स के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट बात करें थर्ड क्वेश्चन की। हाल ही में नेदरलैंड की लेखक लुकास रिजनवेल्ड को कौन सा 2020 में पुरस्कार मिला? तो अभी जो है लुकास रिजनवेल्ड को जो है मैन बुकर प्राइज मिला है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। मैन बुकर प्राइज 2020 का मिला है, वो मिला है लुकास रिजनवेल्ड, ये नीदरलैंड की लेखक हैं, तो ये आपको याद रखना। पहले मैं आपको बता दूं नीदरलैंड की राजधानी क्या है, एम्स्टर्डम जो है यहाँ की राजधानी है।
हेग यहाँ का अलग शहर है जहां पर जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, लेकिन हेग यहाँ की राजधानी नहीं है। नीदरलैंड की राजधानी क्या है? एम्स्टर्डम। नीदरलैंड को हॉलैंड भी कहा जाता है, तो कई बार आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कई बार एग्जाम में सीधा ही पूछ लेते हैं हॉलैंड की राजधानी, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, नीदरलैंड एंड हॉलैंड एक ही देश है, ठीक है ना। चलिए अब मैं आपको बता दूं इसकी उनकी पुस्तक क्या थी, तो द डिस्कम्फर्टेबल ऑफ इवनिंग, ये इनकी पुस्तक है the discomfort of evening and इसको मिला है अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज 2020, ये आपको याद रखना है। 2018 में बुक ये प्रकाशित हुई थी, जिसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था मिशेल हचिसन ने। कि ये जो अवार्ड है ना, ये अंग्रेजी भाषा की बुक को ही मिलता है, लगभग छियासठ हजार डॉलर का ये पुरस्कार मिला था। एंड यहाँ पर जो लेखक और अनुवादक इन दोनों में आधा आधा ये बांट दिया गया है मैन बुकर प्राइज। ये सभी बातें आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। एंड लुकास रिजेनवेल्ड का नाम जो है आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें चौथे क्वेश्चन की। ब्रायन ब्रदर्स ने टेनिस से संन्यास लेने का ऐलान किया है, वह किस खेल से संबंधित? तो ब्रायन ब्रदर्स ये जो है टेनिस के बड़े खिलाड़ी थे एंड ये जो दोनों हैं ये साथ में खेलते थे एंड टेनिस में इन्होंने कई बड़े बड़े टूर्नामेंट जीते हैं। किस देश के? तो अमेरिका के हैं, ये आपको याद रखना। इनका नाम भी मैं आपको बता दूं, टेनिस इतिहास की सबसे सफल पुरुष जोड़ी है माइक ब्रायन और बॉब ब्रायन, ठीक है ना। इन्होंने जो है टेनिस से संन्यास ले लिया है अभी और इन भाइयों की जोड़ी ने जो है छब्बीस सीजन में एक सौ उन्नीस ट्रॉफी जीती है और ओपन एरा रिकॉर्ड पर अपना कब्जा किया है, जिसमें चार ग्रैंड स्लैम, ग्रैंड स्लैम क्या होते हैं तो Australian Open, US Open, Wimbledon Open और फ्रेंच ओपन, ये चार टूर्नामेंट जो होते हैं इन सारों को मिलकर कहा जाता है ग्रैंड स्लैम। तो चार बार ग्रैंड स्लैम जीता है और नौ एटीपी मास्टर्स के साथ साथ ओलंपिक में भी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। मतलब कुल मिलाकर ये जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है इन दोनों का नाम आपको याद रखना है, किस देश है तो अमेरिका है एंड किस खेल से संबंधित है तो टेनिस खेल से संबंधित है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंटली। ओके चलिए नेक्स्ट बात करें पांचवें क्वेश्चन की। हाल ही में किस राज्य में हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड अभियान शुरू है? तो अभी जो हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड अभियान ये किस राज्य में शुरू है? ये अभी क्या है दिल्ली गवर्नमेंट ने शुरू, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, दिल्ली की सरकार ने इसको शुरू किया है हेल्दी बॉडी हेल्दी माइंड। इसमें जो है स्टूडेंट्स के लिए ये खास तौर पर अभियान शुरू किया है दिल्ली सरकार ने। अब दिल्ली की बात है तो दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल है दिल्ली के मुख्यमंत्री। दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल जो है वो है दिल्ली के उपराज्यपाल। दिल्ली में कितनी विधानसभा की सीटें हैं? तो सत्तर विधानसभा की सीटें हैं, सात लोकसभा की सीटें हैं एंड तीन राज्यसभा की सीटें हैं। तो ये सभी बातें आपको दिल्ली के बारे में याद रखना। अभी दिल्ली ने जो रोजगार बाजार पोर्टल भी लॉन्च किया था वो भी आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करें छठे क्वेश्चन की। हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त आयोग की सत्तरवीं बैठक हुई? तो अभी जो है सत्रहवीं बैठक जो है संयुक्त आयोग की भारत और किस देश के बीच में वर्चुअली रूप से हुई है? तो वियतनाम और भारत के विदेश मंत्रियों की बैठक हुई, जिसमें इसके सह अध्यक्षता किसने की? भारत की ओर से, तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इसकी अध्यक्षता की है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। एंड वर्चुअली तरीके से हुई थी, सत्तरवीं वार्षिक बैठक होती है, तो यहाँ पर वियतनाम और इंडिया के बीच में यह बैठक हुई थी, ये आपको याद रखना। अब वियतनाम की मुद्रा क्या, तो वियतनाम की मुद्रा है वियतनामी दोंग, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। एंड वियतनाम की राजधानी क्या, हनोई जो है वो है यहाँ की राजधानी वियतनाम की। वियतनाम जो है मैप में लोकेशन का है, तो ये आपको याद रखना। इंडिया के पास ये म्यांमार है, इसके नीचे ये सारे के सारे देश है, आसियान जो समूह है ना इसके सभी देश यहीं पर है इसी मैप में। एंड ये है वियतनाम, ये आपको याद रखना। दक्षिण चीन सागर और थाईलैंड की खाड़ी के पास में स्थित देश है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। Thailand, Vietnam, Malaysia, Cambodia, Laos, ये सारे के सारे देश जो आसियान समूह के मेंबर है एंड यहीं पर स्थित है इस लोकेशन में, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करें सातवें क्वेश्चन की। संस्कृति मंत्रालय ने एएसआई के कितने नए सर्कलों की घोषणा की? एएसआई क्या है? तो archaeological survey of India, importantly याद रखना, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व विभाग, ठीक है ना। तो अभी जो है कितने नए सर्कलों की घोषणा की है? सात नए सर्कलों की घोषणा की है संस्कृति मंत्रालय ने। अब संस्कृति मंत्रालय ने किया तो संस्कृति मंत्री कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल जो है वो है प्रेजेंट टाइम में संस्कृति मिनिस्टर, वो भी आपको याद रखना है। अब ये सात जगह है कौन सी, तो एक बार आपको इन पर नजर डालनी चाहिए। तमिलनाडु के त्रिची है, पश्चिम बंगाल में रायगंज है, गुजरात का राजकोट है, एमपी का जबलपुर है, उत्तर प्रदेश का झांसी एंड मेरठ एंड कर्नाटक का हम्पी। ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। ये साथ है। अब कर्नाटक का हम्पी पहले से ही था, लेकिन वो जो है पूर्ण रूप से सर्कल नहीं था, अभी इसको पूर्ण रूप से नया सर्कल घोषित कर दिया। तो इन सातों का नाम आपको याद रखना। एंड एएसआई मैंने आपको फुल फॉर्म बता दी, संस्कृति मंत्री है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें आठवें क्वेश्चन की। हाल ही में किसने डीजी एनसीसी प्रशिक्षण मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में जो है डीजी एनसीसी प्रशिक्षण ऐप, ये जो है एनसीसी कैडेट्स के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए जो है ये एप्लीकेशन बनाया गया है, जिसमें उनके लिए सारी जानकारी जो है एनसीसी से रिलेटेड कोर्स वगैरह जो अभी है यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। डीजी एनसीसी प्रशिक्षण ऐप, ओके। तो इसको अभी लॉन्च किया है राजनाथ सिंह ने, यह आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसको लॉन्च किया है। अब एनसीसी ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एनसीसी की फुल फॉर्म क्या है? नेशनल कैडेट कॉर्प्स, ये आपको याद रखना। एनसीसी की स्थापना कब हुई थी? 16 अप्रैल 1948 को, 1948 को एनसीसी की स्थापना की गई थी, ये आपको याद रखना। 16 अप्रैल को। इसका हेडक्वार्टर का है तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अभी इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा जो है वो है इसके प्रेजेंट टाइम में डायरेक्टर जनरल डीजी कहो आप लोग, ठीक है ना। तो डीजी इसके प्रेजेंट टाइम में लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा। इसका आदर्श वाक्य क्या है या इसका मोटो क्या है? तो एकता और अनुशासन, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना, डिसिप्लिन एंड यूनिटी, ये इसका आदर्श वाक्य है, तो इंपॉर्टेंटली याद रखना। एनसीसी के बारे में ये सारी बातें याद रखनी है एंड इस एप्लीकेशन के बारे में भी याद रखना, ठीक है ना।
चले नेक्स्ट बात करें नाइन्थ क्वेश्चन की, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस क्यों मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद की जन्म तिथि पर मनाया जाता है, जयंती पर। मेजर ध्यानचंद का जन्म कब हुआ था? 29 अगस्त 1905 को हुआ था इलाहाबाद में, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। उनको जो है हॉकी का जादूगर कहा जाता था मेजर ध्यानचंद, एंड उन्हीं के जन्मदिन पर मनाया जाता है 29 अगस्त को हर वर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस। मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको याद रखना। इस वर्ष के खेल पुरस्कारों की मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो वीडियो जरूर देखना, जिसमें जो है सभी खेल पुरस्कारों के अर्जुन से लेकर राजीव गांधी वगैरह उनकी हिस्ट्री वगैरह 2020 में किसे दिया, पूरी डिटेल उस वीडियो में मिल जाएगी, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करें आज के लास्ट क्वेश्चन की, हाल ही में किसने national security challenges young scholars perspective नामक पुस्तक लॉन्च की? तो अभी जो ये पुस्तक है क्या, तो 1970 वॉर में जो जनरल मानेकशॉ का योगदान था एंड उन्होंने जो है बांग्लादेश को आजाद करवाने में अपनी सहायता दी, उन पर यह पुस्तक है। 2018 में निबंध प्रतियोगिता हुई थी, उसमें जो टॉप थे ना उन्हीं निबंधों का ये संग्रह है यह पुस्तक national security challenges young scholars perspective. इसको अभी लॉन्च किया है सेनाध्यक्ष एम एम नरवणे, ये आपको याद रखना, जनरल एम एम नरवणे इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। सेनाध्यक्ष है करमवीर सिंह कौन है अभी? नेवी के चीफ है एडमिरल करमवीर सिंह। आर के एस भदौरिया कौन है? तो एयरफोर्स चीफ है air R K S Bhadauria. And Bipin Rawat कौन है? तो ये अभी प्रेजेंट टाइम है इंडिया के फर्स्ट सीडीएस है, chief of the defence staff, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। चलिए अब मैं आपको कल के सवाल का आंसर देता हूं, आज का क्वेश्चन पूछता हूं। कल मैंने आपको क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किस राज्य ने पंचायती राज में महिलाओं को 50% आरक्षण देने की घोषणा की, यानी कि सरपंच हो गया, पंचायत समिति के मेंबर हो गए, उनमें महिलाओं को 50% का आरक्षण दिया है। हरियाणा गवर्नमेंट ने इसकी घोषणा की है, मनोहर लाल खट्टर गवर्नमेंट, ये आपको याद रखना। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा? तो टॉप थ्री मैंने आपको कल बताए थे। टॉप राज्य का नाम अगर आपको याद हो जरूर लिखिए, एंड टॉप थ्री का नाम भी आपको याद है जरूर लिखिए। जितनी भी आपको डिटेल पता हो जरूर लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए एंड वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक पर शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।